Next question. Question says how much water a pump of 2 kilowatt can, uh, raise in 1 minute to a height of 10 meter. और हमारे ऑप्शन है 100 litres, uh, 1000 लीटर, 1200 या फिर 2000 लीटर। नाउ यहाँ पे अपने को पता है कि पावर, uh, मशीन की पावर दी हुई है और टाइम दिया हुआ एक मिनट, uh, एक मिनट और हमें हाइट दिया हुआ है और हमें बताना है कितना पानी हम, uh, ऊप-, नीचे से ऊपर राइज कर सकते हैं, तो इफेक्टिवली हमें मास निकालना होगा, है ना। सो ये बात अपने को पता है कि पावर होता है work done divide by time taken. अ, जब हम बात कर रहे हैं कि आपकी ये पानी की टंकी है, नीचे आपने यहाँ पे अपनी मोटर लगाई हुई है, उससे पानी आप जो ऊपर लेके जा रहे हैं एच हाइट पे, सो यहाँ पे वर्क डन को हम लिखते हैं एम जी एच और डिवाइड बाय टाइम टेकन आ जाएगा। सो हमें यहाँ पे एक्चुअली एम की वैल्यू बतानी है। So M will be equal to power multiplied by time divided by G H. Power यहाँ पे अपने को दी हुई है 2 किलो वाट, यानी कि 2 into ten to the power three multiplied by time. Time यहाँ पे हमें दिया हुआ है 1 मिनट, उसको जब हम एसआई यूनिट में कन्वर्ट करेंगे, सो यहाँ पे अपनी एसआई यूनिट में कन्वर्ट करने के बाद ये आ जाएगा 60 और डिवाइडेड बाय जी आपका 10 है और हाइट यहाँ पे अपने को 10 मीटर दी हुई है, so this will be equal to 10। So इसे सॉल्व करके आपका जो मास ऑफ वाटर है वो आ गया, आ, इसे 2 से 2 कैंसिल हुआ, आ, ये 2, आ, this will be equal to 12, और अगर हम 0 का हिसाब लगाएं तो 12,000, अ, किलोग्राम पानी जो है आपका नीचे से ऊपर लेके जाना। एक मिनट रुको, 12,000 नहीं, अ, 12,000 तो हुआ, 1200, अ, किलोग्राम पानी अपने को नीचे से ऊपर लेके जाना है। नाउ, अ, ये बात अपने को पता है कि, अ, वाटर की डेंसिटी को अगर हम कंपेयर करें तो एक डेंसिटी, एक किलोग्राम पानी इज ऑलमोस्ट 1 लीटर। सो उस केसेस में हम कह सकते हैं यहाँ पे मास ऑफ वाटर, अ, जो आपको लीटर में चाहिए, so that will be equal to, uh, 1200 litre. So based on this हम कह सकते हैं कि option number B would be the right answer.